बच्चों, आज हम करेंगे worksheet नंबर 120। इंग्लिश की worksheet है और डेट है 28 नवंबर 2020। आज की हमारी worksheet इंग्लिश की worksheet का न्यू चैप्टर स्टार्ट किया गया है, यूनिट 8 nobodysfriend। आपकी बुक में पेज नंबर 130 पर ये चैप्टर है। सबसे पहले हम इस चैप्टर को पढ़ेंगे, उसके बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे आगे अपनी worksheet. ये हमारा चैप्टर है nobodysfriend। ये दो पेज का चैप्टर है, पोयम है, छोटी सी पोयम है, लेकिन बहुत बड़ी सीख हमें देती है। इसे लिखा है एनिड ब्लाइटन ने। हम लोग स्टार्ट करते हैं यूनिट 8 nobodysfriend, यानी कि किसी के भी दोस्त नहीं हैं। नोबडी का अगर हम अलग-अलग करके देखें, नो मीन्स नहीं, बॉडीज मतलब किसी इंसान का या फिर कोई किसी का भी जो जिसके अंदर जान है उसी की बॉडी या फिर उसी इंसान की, उसी जानवर की या कोई भी। तो nobodysfriend किसी के भी दोस्त नहीं है। तो स्टार्ट करते हैं हमारी worksheet को। उसमें हमें worksheet में सबसे ऊपर स्टेटमेंट्स लिखे हैं, वही हमारी स्टेटमेंट्स यहाँ लिखी गई हैं। पोएम स्टार्ट करते हैं। Do you like making friends? क्या आपको दोस्त बनाना पसंद है? Do you like to share your things with others? क्या आपको आपकी चीज़ें दूसरों के साथ शेयर करनी, बांटनी अच्छी लगती है? Do you think there is any child who has no friends? क्या आपको लगता है कि ऐसा कोई बच्चा होगा जिसके कोई भी दोस्त ना हो? चलो स्टार्ट करते हैं। रीड ऑन, पढ़ते हैं। रीड एंड एंजॉय, पढ़ो और मज़े करो। She had some sweets that she want wouldn't share. अगर आप पिक्चर में देख पा रहे होंगे तो एक लड़की है जो अजीबो-गरीब सा फेस बना करके दुखी सी है और गुस्से से में भी है। She had some sweets, उसके पास, उसके पास कुछ मिठाई हैं, दैट she wouldn't share, लेकिन वो उसके किसी के भी साथ बांटती नहीं है। She had a book that she wouldn't lend, उसके पास एक किताब भी है लेकिन वो उसको किसी को भी पढ़ने के लिए नहीं देती, उधार नहीं देती। कि जैसे हम लोग बोल देते हैं ना कि अरे तेरे पास तो बहुत अच्छी बुक है, मुझे एक दिन के लिए पढ़ने के लिए दे दे, या फिर मुझे इस क्लास क्लास में, स्कूल स्कूल में इस पीरियड के लिए पढ़ने के लिए दे दे, लेकिन वो ऐसा कभी नहीं करती। She wouldn't let anyone play with her doll, वो अपनी गुड़िया के साथ भी किसी को खेलने नहीं देती। She is nobody's friend, वह तो किसी की भी दोस्त नहीं है।
नेक्स्ट, ये एक लड़का यहाँ पर दिखाया गया है। इस लड़के के पास भी एक टॉफ़ी है, लेकिन इसने भी अपना मुंह गुस्से वाला और नफरत वाला बनाया हुआ है। अब हम इसको पढ़ते हैं। ही हैड सम टॉफ़ी, उसके पास, उसके पास कुछ टॉफ़ी हैं, एंड एट एवरी बिट, और वो सभी खा गया। ही हैड अ ट्राईसाइकिल, उसके पास एक तीन पहिए वाली साइकिल भी है। ही वुडंट लेंड, लेकिन वो उस पर किसी को भी नहीं चढ़ने देता साइकिल पर, और किसी को भी वो साइकिल थोड़ी देर के लिए भी चलाने के लिए नहीं देता। He never let anyone play with his train, वह किसी को भी रेलगाड़ी, उसके पास एक खेलने वाली रेलगाड़ी है, जैसे ट्रेन होती है छुक छुक गाड़ी छोटे वाली, लेकिन वो उसको भी किसी के साथ शेयर नहीं करता, कोई और उस ट्रेन के साथ नहीं खेल सकता। ही इज़ नोबडी फ्रेंड, लेकिन वो, वो तो किसी का भी दोस्त नहीं है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये दोनों ही बच्चे उदास दिख रहे हैं या फिर गुस्से वाले दिख रहे हैं, ये वाली लड़की भी और ये वाला लड़का भी। अब हम नीचे लास्ट वाली, लास्ट वाला पैराग्राफ पढ़ते हैं। यहाँ पर देखेंगे ये लड़की बहुत खुश है। But I share all of my sweets with you, लेकिन मैं मेरी सारी मिठाइयाँ तुम्हारे साथ शेयर करती हूँ या करूँगी। My ball and my books and my games I lend, मेरी बॉल, मेरे पास एक बॉल है जिससे मैं खेलती हूँ, मेरे बुक्स, मेरी किताबें और मेरे गेम्स, कॉमिक बुक्स हों या फिर वीडियो गेम्स हों या फिर और जैसे बैडमिंटन हो, खेलने वाली चीज़ें भी मैं किसी को भी उधार दे देती हूँ और थोड़ी देर के लिए खेलने देती हूँ और उसको अपने साथ खिला भी लेती हूँ। Here's half my apple and half my cake, और यहाँ पर देखो इसने हाथ फैला रखे हैं कि देखो ये मेरी एप्पल है और ये मेरे, ये मेरा केक है, आधा मैं खा लेती हूँ और आधे तुम खा लो, यानी कि वो हर चीज़ अपनी शेयर करती है। आई एम योर फ्रेंड, मैं तुम्हारी दोस्त हूँ। जब हम किसी के साथ शेयरिंग करते हैं तो हम बहुत खुश हो जाते हैं और हमें खुशी मिलती है किसी की हेल्प करके। यहाँ हमारी ये हम पोयम ख़त्म होती है। तो आप सभी को समझ आ गया। अगर हम ध्यान से देखते हैं एक बार फिर से सभी की फ़ोटोज़, तो देखो ये वाली लड़की भी किसी की दोस्त नहीं है इसलिए उदास सी है, किसी का शेयर भी नहीं करती। ये वाला जो लड़का है ये भी उदास सा है, हेट वाला, नफरत वाला, नेगेटिव वाइब्स इसके पास से आ रही हैं। और अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो ये लड़की जो है ये भी अपने टॉयज़ सबके साथ शेयर करके बहुत ज़्यादा खुश रहती है। अब हम वापस आते हैं अपनी worksheet पर।
और फटाफट से अपनी worksheet करना स्टार्ट करते हैं। Good morning students, how are you? I am sure you you like making friends. I I also love making friends. सुप्रभात बच्चों, कैसे हैं आप सब? मुझे ये इस बात का पक्का पता है कि आप सभी को दोस्त बनाने बहुत अच्छे लगते होंगे। मुझे भी दोस्त बनाने बहुत अच्छे लगते हैं। How many friends do you have? Write the names of some of your friends. अपने कुछ दोस्तों के नाम बताने हैं आपको और कितने फ्रेंड्स हैं ये लिखने हैं आपको। जैसे कि I have two friends, कि मेरे दो फ्रेंड्स हैं, और वो फ्रेंड्स के आपको नाम भी लिखने हैं। वो नाम आप कहाँ पर लिखेंगे? दे आर, और यहाँ पर आप उनके नाम लिख देंगे दोनों के। आपके फ्रेंड्स के नाम की स्पेलिंग तो आपको आती होगी, है ना? तो आप यहाँ पर उनके नाम भी लिख देंगे। अब हम दोबारा करते हैं नीचे वाला क्वेश्चन, सेकंड वाले क्वेश्चन पर आते हैं। Do you like to share your things with your friends? क्या आपको आपकी चीज़ें अपने दोस्तों के साथ शेयर करनी पसंद हैं? अगर यस, तो आप उनमें से कुछ के नाम लिखेंगे जो चीज़ें आपको शेयर करनी पसंद हैं। तो जैसे अगर मैं मेरी बात करूं तो मैं अपनी बुक्स शेयर कर लेती हूँ इजीली किसी के भी साथ। मैं अपनी गेम्स सभी के साथ शेयर कर लेती हूँ। मैं अपनी कोई भी खाने की चीज़ें हूँ वो भी शेयर करके खाती हूँ। तो आप टॉफ़ी लिख सकते हैं या फिर आप और भी जो भी आपके खाने की चीज़ें हैं वो भी लिख सकते हैं। हमें कितने ब्लैंक्स फिल करने हैं? One two three four five six. तो हमें यहाँ पर सिक्स चीज़ें लिखनी है जो आप शेयर करते हैं। तो आप कौन-कौन सी चीज़ें शेयर करते हैं? जैसे कि अगर मेरे घर में कोई आ जाता है तो मैं अपना रूम भी शेयर कर लेती हूँ। और अगर जैसे कोई मेरी, जैसे मैं हूँ, अगर ऐसी ही मेरी कोई फ्रेंड है मेरे जैसी, और अगर उसको कहीं घूमने जाना है और उसके पास पैसे नहीं है तो मैं उसके साथ थोड़ी देर के लिए पैसे भी शेयर कर लेती हूँ, जिससे कि वो बाद उस टाइम पर हेल्प हो जाए और बाद में मेरी हेल्प, बाद में मेरे पैसे वापस कर दे। तो ऐसा, लेकिन ऐसा इसलिए क्योंकि मैं बड़ी हूँ, तो आप लोगों को वैसे पैसे शेयर नहीं करने हैं और छोटे बच्चों को तो पैसे रखने भी नहीं चाहिए। और दूसरी चीज़ें, जैसे अगर मैं लैपटॉप में काम कर रही हूँ और किसी और को मेरा लैपटॉप चाहिए है तो मैं लैपटॉप भी शेयर कर लेती हूँ। और जैसे आपके साथ आपकी कोई फ्रेंड है और उसके पास ऐसा मोबाइल नहीं है कि वो worksheet मोबाइल पर ले सके, तो आप मोबाइल worksheet के लिए मोबाइल शेयर कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आप इजीली शेयर कर सकते हैं। इनके अलावा भी आप अपनी तरफ से और चीज़ें लिख सकते हैं, ये मैंने मेरे हिसाब से लिखी हैं। अब हम आते हैं अपने सी नंबर क्वेश्चन पर। There was a girl, she didn't like to share her things with other. Let's read about her. ये वाला हम लोग ऑलरेडी पोएम में पढ़ चुके हैं, तो ये आप खुद पढ़ेंगे। ये हमारा फर्स्ट पैराग्राफ है पोएम का, ठीक है। तो ये हमारा फर्स्ट पैराग्राफ है पोएम का। इसमें आपको, अ, आगे क्वेश्चन दिया गया है। क्वेश्चन में पूछा है why doesn't she have, why doesn't she share her things with any of her friends. तो वो उसके कोई भी दोस्त क्यों नहीं है, ये आपको बताना है। तो इसमें आप आपके हिसाब से कुछ भी लिख सकते हैं कि आपके दोस्त अगर आप बनाना चाहते हो तो वो क्यों छोड़ करके आपको चले जाते हैं, तो आप कुछ भी लिख सकते हैं। जैसे कि अगर हम पोएम के हिसाब से लिखें तो आप क्या लिख सकते हैं, because she doesn't share her things, क्योंकि वो अपनी किसी भी चीज़ को शेयर नहीं करती किसी के भी साथ। अब मान लो आपके फ्रेंड्स बन जाते हैं, उनको हेल्प की ज़रूरत है और आप उनकी हेल्प नहीं करते हैं, तो डांट तो आपको, अ, तो वो आपके ज़्यादा दिन आपके साथ नहीं रहेंगे। तो इसलिए हमने यहाँ पर आंसर यही लिखा है। आप अपने हिसाब से अगर और कोई आंसर लिखना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं। तो स्टार्ट, अ, अब हम आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट हमारा है question number D, write down the sentences by looking at the picture given below. इसमें आपको क्या करना है, आपको फर्स्ट जो क्वेश्चन दिख रहा है उसमें आप, अ, फर्स्ट जो बॉक्स दिखाई दे रहा है इसमें आपको पिक्चर की इंफॉर्मेशन दी गई है। ऐसे ही हमें नीचे और बॉक्सेस में भी इंफॉर्मेशन फिल करनी है कि इस पिक्चर में देख करके हमें क्या पता चल रहा है। तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट हमें बोला है the girl is sharing her toys with the boy. अगर हम इस पिक्चर को ध्यान से देखते हैं तो इसमें ये लड़की अपने खिलौने इस लड़के के साथ शेयर कर रही है। नेक्स्ट हम लोग नेक्स्ट क्या शेयर कर रही है वो हमें बताना है। सेकंड पिक्चर में आपको क्या दिख रहा है, the girl is sharing her books with the boy. Boy या गर्ल जो भी आप देख इसमें लिखना चाहते हैं। वैसे पिक्चर में हमें बॉय दिखाया गया है तो हम बॉय ही लिखेंगे। तो यहाँ पर आ गया हमारा the girl is sharing her books with the boy. ये हो गया हमारा इसका आंसर। नेक्स्ट अब हम चलते हैं नीचे वाले पर जो हमें लास्ट पिक्चर दी गई है, लास्ट पिक्चर में हमें क्या दिखाया गया है कि एक लड़की अपनी पेंसिल शेयर कर रही है। तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, the girl is sharing her pencil with the boy, full stop. यहाँ पर हम कैपिटल में लिखेंगे क्योंकि हमारा सेंटेंस जहाँ से स्टार्ट होता है वहाँ हम लोग हमेशा कैपिटल में लिखते हैं। ये हो गया हमारा यहाँ पर the girl is sharing her pencil with the boy, ये हो गया हमारा। अब हम चलते हैं अपने लास्ट क्वेश्चन पर। लास्ट क्वेश्चन हमें दिया गया है, at the time of COVID pandemic we should not share our things but it's the right time to share our feelings, emotions and care with each other. यानी कि इस कोविड नाइन्टीन के टाइम पर हम लोग एक दूसरे को शेयर तो, तो कर नहीं सकते, क्यों? क्योंकि कभी एक दूसरे की बीमारी एक दूसरे को लग जाए तो। लेकिन हम अपने फीलिंग्स, अपने इमोशंस, अपनी आ, कि हम सामने वाले का ख्याल रख रहे हैं, ये चीज़ हम सामने वाले को बहुत अच्छे से एक्सप्रेस कर पा रहे हैं, कर पाते हैं। तो हमें क्या करना है, हमें इस चीज़ को बताना है कि हम कैसे कर सकते हैं। अगर स्कूल खुल जाते हैं तो सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करते हुए हम अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस कैसे कर सकते हैं, ये हमें बताना है। How will you express your feelings along with maintaining social.